बिना दवा, बिना ऑपरेशन और बिना एक्सरसाइज के करें अपने घुटनों को स्वस्थ, पाए घुटने दर्द से 100% छुटकारा। जी बिल्कुल सही सुना आपने। मैं Yogi lalit bisht स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। उम्मीद करता हूं आप जहां भी होंगे आप स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको एक ऐसी विधि बताने वाला हूं जिसके कुछ दिन उपयोग मात्र से ही आप अपने घुटने की दर्द की समस्या से 100% छुटकारा पा सकते हैं, आप ऑपरेशन से बच सकते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे मेरा एक रिक्वेस्ट है, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि अगला वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। पैर सीधे करके बैठ जाएं, फिर दोनों पैरों में हल्का सा गैप रहेगा। और जैसे आप देख रहे होंगे मेरे प्लेट में ये आटा है और ये तेल ले रखा हमने। हमने सबसे पहले किया क्या, आटे को अच्छे से गूंदा, ठीक। फिर आटे की हमने ऐसी नी कैप बनाई और हमने इसको अब घुटने के ऊपर अच्छे से सेट कर देना है। दोनों घुटनों के ऊपर आटा हल्का सा टाइट करना है आपको। ये दोनों घुटनों के ऊपर अच्छे से लगा दीजिएगा। जो आपने आटा गूंदा है, आटा टाइट गूंद देना है, अच्छे से गूंदना है। याद होगा आपको, मैंने आपको पिछले वीडियो में तेल बनाना सिखाया था जिसमें हमने लहसुन मिलाया था, अदरक मिलाया था, काली मिर्च मिलाई थी, लौंग मिलाई थी, वो सभी हमने घुटने के ऊपर डाल देना है और इसको कम से कम आपने 10 से 15 मिनट ऐसे ही रहने देना है। 10 से 15 मिनट रहने देंगे इसको ताकि तेल आपके घुटनों तक पहुंचे। जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा वैसे वैसे आपके घुटनों में गर्माहट आती जाएगी और तेल घुटनों के अंदर पहुंचना शुरू हो जाएगा। ये सबसे आसान तरीका है घुटनों को ठीक करने का। ये सबसे सरल तरीका है अपने घुटनों को खुद ही अपने घर में ठीक करने का। आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपने घर में तेल बना देना है। आपके घर में सरसों का तेल हो या गाय का घी हो, आपने उसे कढ़ाई में गर्म करना है। उसमें लहसुन, अदरक, अजवाइन, मेथी दाना, थोड़ी सी हल्दी, लौंग, काली मिर्च, ये सब मिला देने हैं। फिर उसी तेल में आपने सारी चीजें छोड़ देनी है जैसे आप देख रहे होंगे। और जब भी आपको घुटने के दर्द की समस्या हो या जोड़ों के दर्द की समस्या हो, आप उस तेल का मालिश करें या फिर आपके घुटनों में ज्यादा दर्द रहती है, आपके घुटने बिल्कुल भी मूव नहीं करते हैं, तो आपने ऐसे कर देना है, ठीक है। घुटने के चारों तरफ आटा लगा दिया, फिर उसमें तेल को भर देना है। ऐसे करने से आपके जॉइंट को मजबूती मिलेगी, आपके जॉइंट्स को फ्लेक्सिबिलिटी मिलेगी, आपका जॉइंट लचीला रहेगा, तो आपको चलने फिरने में आसानी रहेगी। तो ऐसा आपने कम से कम 10 से 15 मिनट हर तीसरे दिन करना है। लेकिन जो तेल आप एक बार यूज कर चुके हैं आपको उसे बार-बार यूज नहीं करना है, आपको वो तेल फिर फेंक देना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपने पहली बार तेल को मिला दिया, फिर आपने बचे हुए तेल को फिर उस बोतल में या कटोरे में भर दिया, फिर आप दोबारा उस तेल का इस्तेमाल कर रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी मत करना, ठीक है। क्योंकि जब हम तेल का एक बार उपयोग कर चुके हैं, एक बार इस्तेमाल कर चुके हैं, तो उस तेल में आपके शरीर के टॉक्सिन्स पहुंच जाते हैं, ठीक है। तो वो तेल जो दूसरा तेल है उस तेल को भी खराब कर सकता है। तो इस चीज का आपको विशेष ध्यान रखना है, उपयोग किया हुआ तेल बार-बार यूज नहीं करना है। अब इसके बाद करना क्या, आपने घुटनों की मालिश करनी है, क्योंकि आपके घुटनों में तेल है तो हाथ की कैप बना के घुटने के ऊपर रखें और घुटनों को ऐसे मालिश दें अपने ही हाथों से। आप दाएं से बाएं और बाएं से दाएं, दाएं से बाएं, बाएं से दाएं, ऐसे मालिश करें। फिर ऐसे पैर सीधे करके ये अंदर वाली मसल को इसको मसाज देना है, ये ऐसे करके बहुत हल्के हाथों से नी कैप के चारों तरफ। फिर आपको नी कैप को ऐसे घुमाने का प्रयास करना है, ये दोनों पैरों की नी कैप को। फिर हल्का सा पैर मोड़ दिया और घुटने के पीछे वाली मसल पे मसाज करनी है। जो मसल ठीक घुटने के पीछे है उस पे मालिश करनी है आपने अपने ही हाथों से, ये दोनों पैरों में बराबर। ये उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि अन्य लोग भी इस वीडियो से कुछ लाभ प्राप्त कर सकें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए रखिएगा अपना और अपनी सेहत का ख्याल। जय हिंद, जय भारत।